हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार से फिर हमारे YouTube channel SK online centre में। आज हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh police constable and SI, ठीक है, जिसका फॉर्म मात्र कुछ ही दिनों में फिलअप करने वाला है, जिसका ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करेंगे, मैं जब ये फॉर्म आएगा उस दिन मैं बता दूंगा कि कैसे आप इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल इस वीडियो में आपको रहेगा। लेकिन उसके पहले उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए और उत्तर प्रदेश एसआई के लिए पहले ही कुछ जो है कि नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, जो आपको सोशल मीडिया पर दिख रहे होंगे, ठीक है। तो आप इसके लिए वन टाइम REGISTRATION, ठीक है, यानी OTR कैसे करेंगे, आपको इस फॉर्म को फिलअप करने से पहले आपको OTR करना जरूरी है, ठीक है। तो आप इस फॉर्म के लिए OTR कैसे करेंगे, कौन-कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो आप इस फॉर्म को फिलअप करते समय लगाएंगे, तो चलिए बिना किसी तरीके हम शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसका लिंक इस तरह रहेगा, ठीक है। इसमें दिया गया होगा नया उपयोगकर्ता पंजीकरण यानी न्यू यूजर REGISTRATION। इसके बाद पद के लिए किस पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं। अगर आप जो कि OTR में कुछ गलत हो गया है तो यहाँ पर एडिट भी कर सकते हैं। इसके बाद पेमेंट के लिए आप इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर आप UP PRB ID अगर भूल चुके हैं आप इस वाले सेक्शन पे आके अपने पा सकते हैं फिर से। अगर आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो इस वाले सेक्शन पे आके एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो हम बात करने वाले हैं OTR की। बिना OTR के आप यूपी कांस्टेबल और एसआई के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकते, इसलिए आपको सबसे पहले OTR करना जरूरी है। OTR करने के लिए हम नया उपयोगकर्ता पंजीकरण इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन दिखाई देंगे। सबसे पहले डिजी लॉकर, अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो आप इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर अभी तक लिंक ही नहीं कराए हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। डिजी लॉकर के बिना लॉगिन करें, इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने से पहले आपको सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर या कैप्चर कोड यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो इस वाले सेक्शन पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए इनको क्लिक कर लेते हैं हम।
जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, जिसमें आप सबसे पहले अपना पर्सनल डिटेल, इसके बाद एड्रेस, उसके बाद अन्य इन्फॉर्मेशन, इसके बाद एजुकेशन का डिटेल फिल करेंगे, इसके बाद फाइल को अपलोड करेंगे, ठीक है। तो आप ये OTR कर रहे हैं तो सबसे पहले OTR आप कर लेंगे अपना। जब आप OTR कर लेंगे तभी आप UP POLICE CONSTABLE के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसको फिल करते हैं। पर्सनल डिटेल में चलेंगे। पर्सनल डिटेल में आपको यहाँ से दिखाई देगा बेसिक डिटेल, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपना नाम फर्स्ट नेम यहाँ से फिल करेंगे।
मिडिल नेम यहाँ से फिल करेंगे, लास्ट नेम यहाँ से फिल करेंगे, पिता का नाम यहाँ से फिल करेंगे, माता का नाम यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ से देंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो। ईमेल आईडी यहाँ से फिल करेंगे, जेंडर चूज करेंगे, वैवाहिक स्थिति यहाँ से देंगे, मैरिड है या अनमैरिड है, ठीक है। कैटेगरी यहाँ से चूज करेंगे, general, S C, S T, O B C, E W S, जो भी आपका रहा हो यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। जैसे हमारा ओबीसी है तो ओबीसी चूज करेंगे। जैसे ही आप ओबीसी चूज करेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा क्या आप क्रीमी लेयर से संबंधित है, अगर है तो यस करिए वरना नो करिए। क्रीमी लेयर से संबंधित मतलब जिसका आय जो कि 8 लाख से ऊपर है वो क्रीमी लेयर में आते हैं, और जिसका जो कि आय वार्षिक आय 8 लाख से कम है वो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, ठीक है। तो मैं नहीं हूँ इसलिए सीधे नो करूंगा। इसके बाद आप अपना आधार नंबर, आइडेंटिफिकेशन मार्क, अगर आपके चेहरे पर कहीं कट है, पैर पे कहीं चोट का निशान, तो वो यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद जो है कि आइडेंटिफिकेशन मार्क 2 यहाँ से फिल करेंगे, उसमें भी आप जो अगर कटा है तो दे सकते हैं, अगर किसी का नहीं कटा तो एन यहाँ से टाइप कर सकता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से एड्रेस इंफॉर्मेशन का जो कि डिटेल खुलेगा, जिसमें आप अपने मकान नंबर या गली या गांव का नाम यहाँ से फिल करेंगे। स्टेट फिल करेंगे, किस स्टेट से इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं आप, ठीक है। जैसे मैं उत्तर प्रदेश से अप्लाई कर रहा हूँ, उत्तर प्रदेश से किस जिले से आप अप्लाई कर रहे हैं वो यहाँ से चूज करेंगे। पोस्ट ऑफिस का नाम यहाँ से फिल करेंगे, पुलिस स्टेशन का नाम यहाँ से फिल करेंगे, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन का नाम यहाँ से फिल करेंगे, पिन कोड यहाँ से देंगे। अगर आपका कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस और आपका परमानेंट एड्रेस दोनों अगर सेम है तो इस पर टिक कर सकते हैं इस वाले सेक्शन पे, और अलग-अलग है तो अलग-अलग इसको फिल करिए। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ से अदर डिटेल का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आप क्या है आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, अगर हैं तो यस करिए यहाँ पे, ठीक है। अगर नहीं है तो सीधे यहाँ पर नो कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं उत्तर प्रदेश का निवासी हूँ इसलिए यस करूंगा। इसके बाद क्या है आप एक सरकारी कर्मचारी हैं, अगर हैं तो यस करिए वरना नो करिए, तो मैं नहीं हूँ इसलिए नो करूंगा। क्या आप आर्थिक रूप से कमजोर हैं या ईडब्ल्यूएस है आपके पास, अगर है तो यस करिए वरना नो करिए, ठीक है। ये जनरल वालों के लिए होगा। क्या आप एक सर्विसमैन है, अगर है तो यस करिए वरना नो करिए। क्या आपके खिलाफ कोई आपराधिक मामला दर्ज है, अगर है तो यस करिए वरना नो करिए। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे आपको सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन देना पड़ेगा, जिसमें आप सबसे पहले हाई स्कूल का डिटेल फिल करेंगे, जिसमें आप हाई स्कूल किस बोर्ड से पास किए हैं, ठीक है। जैसे मैं उत्तर प्रदेश से पास हूँ तो उत्तर प्रदेश यहाँ से चूज करूंगा। किस सन में पास किया है वो यहाँ से फिल करेंगे, ठीक है। रोल नंबर आपका क्या था, इसके बाद आपका हाई स्कूल में कितना परसेंट था वो यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद इंटरमीडिएट आपने किस बोर्ड से पास किया था वो यहाँ से फिल करेंगे। अगर आप अदर स्टेट से होंगे तो उस स्टेट का जो कि जो भी बोर्ड होगा वो यहाँ से फिल कर सकते हैं। इसके बाद किस सन में आपने पास किया था वो यहाँ से फिल करेंगे। रोल नंबर देंगे, इंटरमीडिएट में आपका कितना परसेंट है वो यहाँ से फिल करेंगे। डिग्री यहाँ से देंगे, आपके पास कौन सी डिग्री है, B A, B S C, M com, जो भी आपका रहा हो यहाँ से दे सकते हैं। जैसे मेरे पास बी ए की डिग्री है तो यहाँ से चूज करेंगे।
बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ से फिल करेंगे, किस सन में पास किया वो यहाँ से देंगे, रोल नंबर देंगे, कितना परसेंट है वो यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसा ही आप आगे बढ़ेंगे आपको ऑप्शन दिखाई देगा फाइल अपलोड, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपना रिसेंट में खींचा हुआ एक पासपोर्ट साइज का फोटो अपलोड करेंगे। इसके बाद सिग्नेचर अपलोड करेंगे, जैसा कि एग्जांपल के तौर पे इन्होंने बताया हुआ है। इसके बाद आप अपना आधार कार्ड अपलोड करेंगे। इसके बाद अपनी दसवीं की मार्कशीट अपलोड करेंगे। इसके सामने इसकी साइज दिया गया है, कितने से कितने के बी का आपका होना चाहिए। इसके बाद जो कि इसके बाद बारहवीं की जो कि मार्कशीट अपलोड करेंगे। इसके बाद ओबीसी की जो कि मार्कशीट अपलोड करेंगे। इसके बाद डोमिसाइल यानी निवास प्रमाण पत्र यहाँ से अपलोड करेंगे। इसके बाद इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको सबमिट कर लेते हैं हम। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपका पूरा रजिस्ट्रेशन आ चुका है। हम नीचे चले आएंगे स्क्रॉल करके, ठीक है। नीचे आने के बाद ये सब कुछ आपका कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं your one time registration has been submitted successfully. आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन सफलतापूर्वक सबमिट कर दिया गया है। Click here to apply post, इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं इस वाले सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अगर इसका प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो प्रिंट एक्नॉलेजमेंट इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप प्रिंट आउट ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका प्रिंट आउट ले लेते हैं।
तो आपने देखा किस तरह से हमने यूपीपी उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल या उत्तर प्रदेश पुलिस एसआई के लिए OTR किया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। तो आशा है ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो Like करिए, कमेंट करिए और ऐसा ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।